नमो नमः। <clears throat> बृहत्रयी समागम् चैनल में मैं जय हिंद सर आप लोगों का स्वागत अभिनंदन वंदन करता हूँ। आप लोग जानते हैं कि 2022 में जूनियर एडेड हाई स्कूल का जो सुपर टेट हुआ था उसी का संस्कृत भाषा का पेपर लेकर आज आया हूँ, जो 100 क्वेश्चन सब्जेक्ट से पूछे जाते हैं और 50 क्वेश्चन जनरल सोशल स्टडी होता है, जो सभी को करना अनिवार्य होता है। मित्रों आज हम चलेंगे इक्यावन नंबर क्वेश्चन शुरू करेंगे। इसमें पूछा गया कि पूर्वात सिद्धम यानी पूर्वात सिद्धम सूत्र के लिए से क्या सही नहीं, तो इसका राइट आंसर जो है आपका, इसका राइट आंसर जो चौथा वाला सही है। और इसके बाद दिया है कारक का एक क्वेश्चन दिया है, स्थल्याम पचती में कौन सा आधार होगा। स्थल्याम आप जानते हैं सप्तमी विभक्ति कारक होता है ना, अधिकरण कारक में वही चलते हैं। आधार कितने प्रकार का होता है? आधार तीन प्रकार का होता है, एक वैषयिक आधार होता है, औपश्लेषिक आधार होता है, अभिव्यापक आधार होता है। तो इसमें सवाल पूछा गया है, इसमें सवाल पूछा गया कि स्थल्याम पचती कि, किसका उदाहरण है, तो इसका राइट आंसर जो दूसरा वाला है बावन नंबर क्वेश्चन का औपश्लेषिक सही हो जाएगा। फिर तिरपन नंबर क्वेश्चन में कौन सा भिन्न इसमें से भिन्न है, साकम सार्धम समाम चलता है ना, तो ये राइट है, इसका तिरपन नंबर क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा आपका ये ऑप्शन नंबर तीसरा वाला सही हो जाएगा, जो तीन के माध्यम से दिया गया है सकृतम। और चौवन का चौवन नंबर क्वेश्चन दिया, उनहत्तर का संस्कृत रूप निम्न से कौन सा नहीं है, तो एक सप्तति नौ षष्टि नौ सप्तति नौ सप्तति नौ सप्तति ऊ नौ सप्तति यानी एक सप्तति यानी सत्तर में से कम करें नौ षष्टि उनहत्तर हुआ। फिर ए, ए ऊ नौ सप्तति, आप लोग को मैं बता देता हूँ मेरे भाई और बहनों, अगर जब भी संस्कृत आपसे पूछी जाए इसका एक सूत्र चलता है अंको नाम बामो गति, ये अंको अंको नाम अंको नाम बामो गति, यानी उल्टा किया जाता है गुणे का चिन्ह है। जैसे आपने उनहत्तर दिया ना, ये उनहत्तर हुआ छः और नौ होता है ना। अब इसी को संस्कृत भाषा में देखिए क्या नौ को पहले किया है और छः को बाद में किया जाता है ना। तो अब देखिए यानी नौ षष्ठी यानी छः को बाद में किया है और नौ को इधर किया है ना, यानी साठ में से नौ जोड़ देंगे तो आपका उनहत्तर, अरे नौ षष्ठी यानी उनहत्तर हो जाएगा। एको नौ सप्तति यानी उनहत्तर में से सत्तर में से एक कम कर दे उनहत्तर हो जाए, ऊ नौ सप्तति यानी सत्तर में भी एक नौ हो तभी उनहत्तर हो जाएगा। अब दिया नौ सप्तति यानी अब देखिए उल्टा किया गया है ना, यानी अंको नाम बामो गति के सात को हम बाद में लिखेंगे और नौ को पहले लिखेंगे तो आपका हो जाएगा ये उन्यासी। इसके यानी कि इसका राइट आंसर नहीं के ऑप्शन में पूछा गया ना, इसका चौथा वाला ऑप्शन सही हो गया। फिर इसके बाद चलेंगे हम पचपन नंबर क्वेश्चन पर।
दधि पंचमी विभक्ति एक वचन क्या होगा? तो इसका सही आंसर सभी लोग जानते हैं कि दधन हो जाएगा इसका सही। छप्पन नंबर क्वेश्चन चलेंगे कि छोमेंद्र की कौन सी रचना है? बृहत कथा मंजरी, कथा सरिसागर, हेमचंद्र राजशेखर। इसका राइट आंसर हो जाएगा बृहत कथा मंजरी। अब संतावन नंबर क्वेश्चन, जयदेव कृत गो गीत गोविंद की विषय वस्तु किस पर आधारित है? तो आप जानते हैं गीत गोविंद भगवान श्री कृष्ण को कहा गया। इसका राइट आंसर पहला वाला सही हो गया। संतावन नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए सही हो गया। फिर इसके बाद चलेंगे, ऋग्वेद में कितने मंडल होते हैं? पूरी दुनिया जानती है कि दस मंडल होते हैं। फिर दिया है कि कालिदास की कुल कितनी रचनाएं होती हैं? तो सिंपल सवाल हर व्यक्ति बता लेगा, हर भाई बहन बता लेते हैं कि कालिदास की कुल सात रचनाएं होती हैं। अब इसके बाद दिया है पक्वम, इस कृदंत पद में प्रत्यय हैं, यानी पक्वम शब्द जो दिया है ना इसमें अक्त प्रत्यय कत और कत्वतु जिसकी निष्ठा संज्ञा कराई जाती है, इसका सही आंसर हो जाएगा आपका अक्त हुआ। फिर दिया इकसठ नंबर क्वेश्चन है, अ का उच्चारण स्थान क्या होता है? पूरे लड़के सभी भाई बहन जानते, इसमें ज्यादा समय देने की कोई जरूरत नहीं है। अ का उच्चारण स्थान कंठ होता है, आपको विसर्जनी नाम कंठ है। फिर उपसर्गों की संख्या कितनी होती है? बहुत सिंपल सवाल है, सभी लोग जानते हैं कि संस्कृत में उपसर्गों की संख्या बाईस होती है। ये पूछा गया, प्रत्यक्ष प्रमाणम हो गया, तरह तरह के लोग प्रश्न उठाते हैं, लेकिन संस्कृत में बाईस उपसर्ग होते हैं। फिर इसके बाद ये अकथितम च से क्या संज्ञा होती है? इससे भी बहुत सिंपल सवाल है, इससे आपका एक कर्म संज्ञा का विधान किया जाता है। बिना के योग में कौन सी विभक्ति नहीं होती है? तृतीया, द्वितीया, पंचमी, इसका राइट आंसर हो जाएगा ये चतुर्थी विभक्ति नहीं होती है। पीताम्बरम में कौन सा समास है? पीताम्बरम में बहुत सिंपल सवाल है, ये आपका आपका बहुव्रीहि समास होता है पीताम्बर। अगर पीताम्बरम कहता तो कुदल में कर्मधार या कोई दूसरे समास में चला जाता, लेकिन सच्चाई की पीताम्बर ये आपका बहुव्रीहि समास है। वैसी प्रथम स्त्री प्रत्यय का पूछा गया ना, वैसी प्रथम यानी जात वाला, यानी नीप, नीस, नीन और आपका टाप, इसका सही आंसर हो जाए छाछठ नंबर क्वेश्चन का आंसर आपका नीप सही हो गया। इस बार सतहत्तर नंबर क्वेश्चन चलेंगे। अकथितम च इस सूत्र से बलि याचते बसधाम, इस वाक्य में किस किस पद की कर्म संज्ञा हुई है? बलि याचते यानी बलि से पृथ्वी मांगते हैं ना, इसमें दो देखिए, कर्ता का व्यापार जिसपे पड़ता वो कर्म होता है ना, तो बलि से पृथ्वी मांगते यानी कि बलि हुआ कर्ता और बलिम हुआ कर्म। लेकिन इसमें दो कर्म, एक गौण कर्म होता है, एक मुख्य कर्म ना, तो इसमें जानते हो गौण कर्म ही पूछा जा रहा है ना कि यानी अकथ्यम च सूत्र से बलि याचते बसधाम की इस वाक्य के किस पद की कर्म संज्ञा हुई है, तो ये आपका यही गौण कर्म यानी बलि आपका गौण कर्म होगा और इसके बाद जो है आपका ये वसुधाम है जो है ये मुख्य कर्म है। तो यहाँ पर गौण कर्म पूछ दिया गया, मुख्य कर्म न पूछकर गौण कर्म कर, कर दिया गया है।
अब दिया उन पंचाशत की संख्या का बोध होता है। उन पंचाशत बहुत सिंपल सवाल है, आपको वही उनचास दिखाई दे रहा है, इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी अड़सठ नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर पहला वाला सही हो गया। फिर दिया अधोलिखितम में कौन सा वर्ण झस प्रत्याहार के अंतर्गत नहीं है, तो सभी लोग जबगढ़ तो जबगढ़ से आता है ना, तो आपका ऑप्शन नंबर इसमें ये सी वाला सही हो गया। द्रोणोब्रीहि वाक्य में द्रोण पद में प्रथमा व्यक्ति किस अर्थ में? द्रोणोब्रीहि प्रस्तोब्रीहि ये पाणिनि के जमाना का पैमाना होता था, इसमें परिमाण मात्र, यानी ऑप्शन नंबर सत्तर नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी सही हो गया। अब फिर अगले क्वेश्चन पे इकहत्तर चलेंगे। अवंती सुंदरी कथा के रचयिता कौन है? महाकवि दंडी हैं, सभी लोग जानते हैं दंडी हैं। अश्वघोष की कौन सी रचना सौंदर्य नंद होता है, सभी लोग जानते हैं। और स्वप्न वासो दत्तम का नायक कौन था? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ना, ये उदयन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यानी तिहत्तर नंबर क्वेश्चन का आपका सी वाला ऑप्शन सही हो गया। फिर इसके बाद चलेंगे हम लोग चौहत्तर क्वेश्चन पर। अधोलिखित में, अधोलिखित में से कौन सा कालिदास का नाटक नहीं है? तो मालविका अग्निमित्रम, विक्रमोर्वशीयम, अभिज्ञान शाकुंतला, आप लोग जानते हैं कालिदास की सात रचनाएं हैं, तीन नाटक, दो महाकाव्य और दो गीत काव्य, तो इसमें दे दिया है तो तीन ठो तो नाटक है ही हैं। तो मेघदूत को ही खंड काव्य, गीत काव्य, संदेश काव्य कहा जाता है। अब इसके बाद चलेंगे हम लोग पचहत्तर नंबर क्वेश्चन। पचहत्तर दिया य का उच्चारण स्थान क्या होता है? बहुत सिंपल सवाल, ईचू असा नाम तालु नाम सुने होंगे ना, तो इसका पचहत्तर नंबर क्वेश्चन का सी वाला ऑप्शन सही हो गया। इसके बाद दिया छिहत्तर, अधोलिखित में कौन सा हर्षवर्धन की रचना नहीं है? हर्षवर्धन, नागानंद प्रियदर्श का रत्नावली हर्षवर्धन की रचना है। मुद्रा राक्षस जो विशाख दत्त की रचना, यही इसका राइट आंसर ये नहीं है, ये, ये मुद्रा राक्षस विशाख दत्त के और बाकी तीनों ये जो है हर्षवर्धन की हैं। अब दिया है कि बेणी संहार क्या है? नाटक है ना महाकवि भास का, तीन ठो ना, तेरह नाटकों में, तेरह नाटकों में आपका बेणी संहार भी आता है, बेणी संहार। और सतहत्तर नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर जो है तीसरा वाला सही है। अर्थो ही कन्या पर की तामद संप्रेस प्रगृहितुम, यह कथन किसका है? तो आप लोग जहाँ अर्थो ही कन्या पराई धन थे महाकवि महर्षि अभिज्ञान शाकुंतलम का जो चतुर्थ अंक में महर्षि कर्ण का जो बताया गया ना, ये कर्ण बताते हैं कि कन्या अक्सर पराई धन होती है, उसको एक दिन एक दिन किसी दूसरे के घर जाना ही पड़ता है। इसके बाद दिया उन्यासी नंबर दिया क्वेश्चन, शिवराज विजय क्या है? तो आप लोग जानते हैं बहुत अच्छा गीत का खंड का गीत का महाकाव्य नाटक, तो यानी उन्यासी नंबर क्वेश्चन आप जानते हैं शिवराज विजयम ये ऐतिहासिक उपन्यास है।
विक्रमदेव चरितम के रचयिता कौन है? तो आप लोग जानते हैं कि ये बिल्हण है, इनके रचनाकार जो हैं बिल्हण है। ऑप्शन नंबर अस्सी नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर पहला सही हो गया। इक्यासी नंबर क्वेश्चन है, थकार का उच्चारण स्थान क्या होगा? थकार यानी थ का उच्चारण स्थान क्या होता है? तो सभी लोग जानते हैं, बहुत सिंपल सवाल है, ये दंत सही होता है। लितु लसा नाम दंत है। बेणी संहार का नायक कौन होता है? बेणी संहार यानी द्रौपदी अपने बाल को संहारती है ना, यानी इसमें बेणी संहारम का नायक जो है भीम है, भीम। और बयासी नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर तीसरा वाला सही हो गया। फिर दिया है तिरासी नंबर क्वेश्चन, अच प्लस हीनम अजहीनम झयो हो अंतरस्याम सूत्र का नाम सुने होंगे व्यंजन संधि में, यानी इसका ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो गया। फिर चौरासी क्वेश्चन पर चलेंगे कि हरि सेते रूप किस सूत्र से बनता है ना? हरि सेते स जुसोरु खरी च हसी च, तो आप वही वासरी संधि जो आती है विसर्ग संधि में उसी के अनुसार बनाया जाता है। गौरी शब्द का चतुर्थी व्यक्ति एक वचन रूप क्या आएगा? गौर हो जाएगा, यानी इसका ऑप्शन नंबर तीसरा वाला सही हो जाएगा। और दिया है हम छियासी नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा विभक्ति विषयक वाक्य अशुद्ध है? अशुद्ध पूछा गया, धर्म से पृथक न ही सुखम, यानी ऑप्शन नंबर आपका चौथा वाला ये सही हो गया। फिर दिया है सत्तासी नंबर क्वेश्चन, अनुरूपम का समास विग्रह होगा, रूपम रूपस योग्य यानी रूप के अनुसार होगा ना, ऑप्शन नंबर वो आपका बेभाव सवाल पूछा गया ना, यानी पहला वाला सवाल सही हो गया। अट्ठासी नंबर क्वेश्चन, बभू किस लकार का रूप है? बभू आप लोग जानते हैं लिट लकार का रूप है, ये पूछा भी गया था, लिट लकार का रूप है। उपकृष्ण में समास बताइए, सभी लोग जानते हैं मेरे भाई बहन, अब बेभाव समास होता है। कौन सा लकार केवल वैदिक संस्कृत में प्रयोग होता है? लेट लकार कहाँ गया? हाँ, ये आपका ऑप्शन नंबर चौथा यानी नब्बे नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर चौथा सही हो गया, लेट लकार। फिर दिया है इक्यानवे नंबर क्वेश्चन दिया, कादम्बरी के अनुसार राजा शूद्र की राजधानी का क्या नाम था? सभी लोग जानते हैं कि ये विदिशा नगरी थी, विदिशा। फिर चलेंगे बानवे पर, युधिष्ठिर ने दुर्योधन के किस व्यवहार को जानने के लिए बनेचर को नियुक्त किया था? प्रजा विषयक को, राज विस्तारक को, सैन्य विषयक को, सैन्य बल विषयक को, इनमें से कोई नहीं। तो आप लोग दुर्योधन के पता लगाने के लिए महाराज युधिष्ठिर ने वो बनेचर को भेजते हैं ना, किरात अर्जुनी में इसका उल्लेख किया गया है, यानी बानवे क्वेश्चन का पहला वाला ऑप्शन सही हो गया। फिर दिया मेघदूत के अनुसार यक्ष किस आश्रम में निवास निवास करने का श्राप मिला था? रामगिरी आश्रम। बहुत आसान मेघदूत का सवाल है, यानी रामगिरी आश्रम में। फिर दिया गायत्री छंद में कुल कितने वर्ण होते हैं? गायत्री छंद में कुल कितने वर्ण होते हैं? तो ये सभी लोग जानते हैं गायत्री छंद में चौबीस अक्षर होते हैं ना, यानी चौबीस अक्षर कहाँ गया, यानी चौबीस अक्षर होते हैं। चौरानवे क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो गया।
इसके बाद अभिज्ञान शाकुंतलम में विदूषक का नाम क्या था? बहुत वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल, इसको लिख लीजिएगा। आप लोग जानते हैं कि माधव अभिज्ञान शाकुंतलम का विदूषक और क्या बोलते हैं कि मृच्छकटिकम का जो नाम विदूषक होता है उसका नाम था मैत्रेय। तो यहाँ पर अभिज्ञान शाकुंतलम का विदूषक का नाम तो माधव्य है। अब इसके बाद दिया है कि वच्छति लिट लकार प्रथम पुरुष एक वचन में यह रूप किस धातु का है? तो आप लोग जानते हैं कि वह धातु ढोने वाली धातु, यानी ऑप्शन नंबर यानी छियानवे क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी वाला सही हो गया। दृश्य धातु लिट लकार मध्यम पुरुष द्विवचन का रूप होगा। द्रक्षत पश्यत पश्यथ द्रक्षथ, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा सी वाला आपका द्रक्षत सही हो गया। इसका राइट आंसर आपका संतानवे क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो गया। फिर अंठानवे चलेंगे कि गद पदमयी काचि चंपू परित अभिधेयते, चंपू का यह परिभाषिक विश्लेषण कहाँ प्राप्त होता है? तो आप लोग जानते हैं दंडी के जो महाकवि दंडी का जो काव्यादर्श है उसी में इसका उल्लेख किया गया, ऑप्शन नंबर दूसरा इसका सही है। निन्यानवे क्वेश्चन चलेंगे। निम्नलिखित में से आचार्य विश्वनाथ प्रतिपादित काव्य की परिभाषा वाक्यम रसात्मक काव्यम, बहुत आसान सवाल था, वाक्यम रसात्मक काव्यम और वाक्य बस यही है, यानी निन्यानवे क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर पहला वाला सही हो गया। फिर सौ नंबर क्वेश्चन चलेंगे। सौ निम्नलिखित नाटकों और उनके नायकों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? अब विक्रमोर्वशीयम पूर्वास्मि थी और स्वप्नवास उदयन था, मृच्छकटिकम रोहसेन नहीं था, नागानंद में जीमूतवाहन है। इसका सही आंसर हो जाएगा सौ नंबर क्वेश्चन का तीसरा वाला ऑप्शन सही हो गया। इसका तीसरा वाला, तीसरा तीसरा वाला, इसका तीसरा ऑप्शन सही हो गया। इसका 101 क्वेश्चन दिया है कि ललित ललित लवंग लता परिशीलन कोमल मलय समीर मधुकर निकर कंबित कोकिल कुंजत कुंजरी, इस प्रसिद्ध पद के रचयिता कौन है? तो महाकवि, थोड़ा सा अटपटा सवाल नहीं है, सही है तभी ये जयदेव की कृति है। अब दिया 102 क्वेश्चन, लोप संज्ञा का सूत्र, बहुत इंपॉर्टेंट व्याकरण का है, संज्ञा प्रकरण का, अदर्शनम लोपा, यानी इसका आप 102 नंबर क्वेश्चन का पहला वाला ऑप्शन सही हो गया। एक सौ तीस, एक सौ तीन पर चलेंगे। 103 पर कि बहुजलपति भो का क्या अर्थ है? बहुत बक बक करता है, यानी इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका पहला, यानी बहुत बक बक करता है, यानी पहला वाला ऑप्शन सही हो जाएगा इसका। इसके बाद दिया है कि सवर्ण संज्ञा किसकी, जिनके स्थान पर, जिनके स्थान एवं प्रयत्न समान उनको सवर्ण कहते हैं। अ का उच्चारण अ आ ही होना चाहिए, यानी जो जिस बिरादरी का उसी बिरादरी में अकु विसर्जनी नाम लितुलसा नाम चलता है ना, अ का सवर्ण दीर्घ सूत्र चलता है, वही तुल्या से प्रयत्न सवर्णम।
105 नंबर क्वेश्चन पे 105 नंबर क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन गुण संज्ञा विधायक सूत्र है? संज्ञा पूछा गया ना, इसका ऑप्शन नंबर वही आपका आदेंग गुण आता है। अगर वही संधि सूत्र कहते तो आद गुण हो जाता है। 106 नंबर क्वेश्चन चलेंगे, किरात अर्जुनीय महाकाव्य का कथानक महाभारत के किस पर्व से लिया गया? बहुत सिंपल सा सवाल है, ये महाभारत के वन पर्व से लिया गया है। फिर दिया है आपका 107 नंबर को अबंध कोपस्य विहंतुम अपदा अपदाम भवंती वस्या वयस्मेव देहिन, यह वाक्य सूक्ति किससे संबंधित है? ये महाभारत यानी किरात अर्जुनियम से संबंधित है। फिर दिया आपका 108 नंबर क्वेश्चन, विवेक भ्रष्टा नाम भवति विनिपात सतमुख, यह सूक्ति के रचयिता ये नीति शतक से लिया गया महाकवि भरती हरि हरि हैं इसके। नारिकेल फलति समय वच भारवी को यह प्रशस्ति प्रशस्ति किस टीकाकार ने दिया था? तो ये बहुत अच्छा सवाल टीजीटी का पूछा गया था, ये मल्लीनाथ हैं, यानी 109 नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर पहला सही हो गया। अभिज्ञान शाकुंतलम में कुल कितने अंक हैं? सभी लोग जानते हैं, सभी मेरे भाई प्यारे बहनों सभी लोग जानते हैं। आप लोग से गुजारिश रिक्वेस्ट है कि बृहत्रयी समागम चैनल को लाइक सब्सक्राइब तथा शेयर अवश्य करिएगा। यानी 110 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर आपका चौथा वाला सही हो गया। 111 ची धातु लोट लकार मध्यम पुरुष बहुवचन रूप होता है आपका, ये हो गया आपका, ये चिन्हित हो गया, चिन्हित हो गया। अंतस्थ वर्ण होते हैं य व र ल, सभी लोग जानते हैं। पृष्ठो, पृष्ठों में संधि पूछा गया ना, अब ये तो अपवाद भी है पृष्ठो, लेकिन डबल झंडी देने के कारण इसको हम कहते क्या है, ये वृद्ध संधि मानना भी अति आवश्यक है। इसके बाद यह सामान्य व विशेषा व तदनयम सामर्थ्य, यह किस अलंकार का है? तो अर्थान अर्थान्यास अलंकार होता है, इसी का आंसर ही पूछा। 114 नंबर क्वेश्चन का आपका दूसरा वाला ऑप्शन सही हो गया। फिर दिया है आप 115 नंबर क्वेश्चन चलेंगे कि रघुवंश महाकाव्य में कुल कितने सर्ग होते हैं? सभी लोग जानते हैं कि उन्नीस सर्ग होते हैं। गुण संज्ञा विधायक क्या होता है? अदेंग गुण दो बार पूछ दिया ना। नम शब्द के योग में कौन सी विभक्ति होती है? चतुर्थी विभक्ति होती है। 117 नंबर क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन से हो गया। अख्यातोपयोग सूत्र किस संज्ञा का विधान करता आप लोग जानते हैं ना कि नियम पूर्वक विद्या अध्ययन करना करना जो अपादान कारक में चलता है, यानी अख्यातोपयोग आपका यही हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर तीसरा। 118 नंबर क्वेश्चन का तीसरा वाला आंसर सही हो गया। संबोधन अर्थ में कौन सी विभक्ति होती है? सभी लोग जानते हैं प्रथमा विभक्ति होती है। 120 अपवर्गीय तृतीया का उदाहरण है मासेन अधीत अनुवाक, यानी इसका राइट आंसर चौथा वाला हो जाएगा मासेन अधीत अनुवाक।
एक सौ इक्कीस नंबर क्वेश्चन कादयो मसाना यानी कादयो म अवसाना स्पर्शानाम व्यंजनम ने, यानी इसका राइट आंसर दूसरा वाला सही हो जाएगा। एक सौ बाईस नंबर क्वेश्चन चलेंगे, कादम्बरी कथा मुखम सुख का नाम क्या था? इसका नाम था वैशंपायन, यानी 122 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वैशंपायन। फिर 123 पे चलेंगे, निम्नलिखित में किसका परिगणन वेदांग में होता है? तो वेदांग, वेद वेदांग आप लोग वेदांग में होता है तो आप लोग जानते हैं कि छंद का होता है। 124 नंबर क्वेश्चन, नीति शतक के सुखतम आराधते किसे कहा गया? विशेषज्ञ को कहा गया। ये नीति शतक में मूर्ख पद्धति से लिया गया है। 124 नंबर क्वेश्चन का बी वाला ऑप्शन इसका राइट सही हो गया। इसके बाद 125 चलेंगे, निम्नलिखित में कौन सा एक गद्य काव्य नहीं है? तो आप लोग जानते हैं ये महाकाव्य होता है बुद्ध चरितम और बाकी सब गद्य काव्य हैं। और 126 नंबर क्वेश्चन चलेंगे, मेघदूत की रचना किस छंद में होती है? मंदाक्रांता, मंदाक्रांता, यानी 126 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आपका दूसरा। फिर दिया 127 नंबर क्वेश्चन, सुकनाशोपदेश का अंश है दस कुमार चरितम, नैषधि चरितम, सुख सप्तति, कादम्बरी। सुकनाशोपदेश का अंश है, यही पूछा है, थोड़ा फंसाया ना, तो आप जानते हैं ना कि ये कादम्बरी सुकनाशोपदेश जो होता है ना, ये कादम्बरी से ही लिया गया है ना। उनके बेटे जो बाण भट्ट के पुलिन भट्ट होते हैं, तो वही सुकनाशोपदेश का विस्तार यानी लेखन करते हैं। यानी 127 नंबर क्वेश्चन का आंसर चौथा आ जाएगा, सुकनाशोपदेश किसकी रचना है? कादम्बर यानी बाण भट्ट के बेटे जो पुलिन भट्ट भूषण भट्ट होते हैं, उन्हीं के द्वारा लिखा गया था सुकनाश उपदेश, जो आप कादम्बरी का उत्तरार्ध वाला भाग से ही बनाया गया इसको। वासवदत्ता के रचयिता कौन है? सुबंधु, एकमात्र रचनाकार सुबंधु हैं। हितम मनोहारी च दुर्लभ वचन, एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन जो आपको वेरी वेरी इंपॉर्टेंट की श्रेणी में रखा जाता है, ये किरात अर्जुनियम से लिया गया। यानी एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन का जो दिया है ना, हितम मनोहारी च दुर्लभ वचम वच, ये किस सूक्ति, ये सूक्ति किस महाकाव्य, तो किरात अर्जुनियम की, यानी एक सौ उनतीस नंबर क्वेश्चन का पहला वाला ऑप्शन सही हो गया। फिर दिया 130 नंबर क्वेश्चन है, कवि कवि श्रीकंठ साहित्य जगत में किस नाम से प्रसिद्ध हैं? आप लोग जानते हैं उत्तर रामचरितम के रचनाकार महाकवि भवभूति हैं, उन्हीं को कहा जाता है। फिर दिया पुराण के लक्षण में क्या नहीं है, पुराण के लक्षण में क्या नहीं, इसका 131 नंबर क्वेश्चन का आपका दूसरा वाला सही हो गया। विद्यावताम भगवतो परीक्षा यह किस ग्रंथ के विषय में कहा गया है? तो ये आपका दिया है श्रीमद् भागवत पुराण से लिया गया है, यानी 132 नंबर क्वेश्चन का पहला वाला सही हो गया। फिर दिया 133, निम्नलिखित में कौन सी कृति भर्तृहरि की नहीं है? अमरु शतक इनकी रचना है और बाकी सब उनकी रचना है। 134 चलेंगे, गाथा सप्तशती के रचयिता कौन है? तो महाकवि ये हल हैं, हल हैं ये। फिर इसके बाद चलेंगे एक सौ अब चलेंगे 135 पर। निम्नलिखित में कौन निम्नलिखित में कवियों और उनकी कृतियों में कौन सा सुमेलित नहीं है? तो बाण भट्ट बाण भट्ट दस कुमार सुमेलित सुमेलित हैं। निम्नलिखित उनकी कृतियों, निम्नलिखित कवियों और उनकी कृतियों में कौन सा सुमेलित है? सुमेलित है। आप देखिए इसमें दिया है बाण भट्ट दस कुमार, इनकी है ये नहीं, वो तो दंडी की है, कालिदास स्वप्न वासव दत्तम वो तो उनकी है ना, सुबंधु की है, और बिल्हण नव, ये सब गलत है ना। यानी शंकराचार्य की एकमात्र रचना यही है, शंकराचार्य सौंदर्य लहरी जो है इसका ऐसा, यानी 135 नंबर क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन सही हो गया। 136 चलेंगे। पंचतंत्र, पंचतंत्र के पांचों तंत्रों का सही क्रम लिखने से क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा पहला मित्र भेद, मित्र सब संप्राप्ति, काकोलकीय लक्षण प्रशंस, अपरिचित कारक, यानी 136 नंबर क्वेश्चन का पहला वाला राइट आंसर सही हो गया। फिर दिया है कि महाभारत के रचनाकार कौन से हैं, पूरी दुनिया जानती है, महाकवि व्यास हैं, महर्षि वेद व्यास हैं। बुद्ध चरित्रम किसकी रचना है, सभी लोग जानते हैं कि अश्वघोष की रचना। एक सौ अड़तीस नंबर क्वेश्चन का सी वाला ऑप्शन सही हो गया। फिर मुद्रा राक्षस के रचनाकार कौन से हैं, विशाख दत्त कहाँ गए हैं, यानी एक सौ उनतालीस नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर तीसरा सही हो गया। फिर नायिका रहित ग्रंथ कौन सा है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, यानी मुद्रा राक्षस बिना नायिका का ये रचना है। एक सौ इकतालीस नंबर क्वेश्चन चलेंगे। प्रगृह्य संज्ञा किसकी होती है, कई बार पूछा गया है। इत उदय द्विवचनम, एक सौ इकतालीस नंबर क्वेश्चन का चौथा वाला ऑप्शन सही हो गया। फिर दिया है धीर पुरुष दुख सुख में किसे रहते हैं, दुख सुख दुख में समान रहते। धीर पुरुष का लक्षण ये होता है कि दुख आने पर वो अपना धैर्य नहीं खोते हैं। एक सौ बयालीस नंबर क्वेश्चन का बी वाला ऑप्शन सही हो गया, दूसरा वाला सुख दुख में समान रहना। एक सौ तिरालीस नंबर क्वेश्चन, गति संज्ञा का सूत्र क्या है, तो वही आपका बहुत सिंपल सवाल है, दूसरा गतिश्च। फिर शिष्य शब्द में प्रकृति प्रत्यय बताइए, आप जानते हैं कप पे प्रत्यय दिया ना, यानी ये सास प्लस कप बराबर, इसका ऑप्शन नंबर पहला सही हो गया। फिर एक सौ पैंतालीस नंबर क्वेश्चन चलेंगे। हरित्रातम समास तृतीया विभक्ति तृतीया तत्पुरुष समासन है, यानी ऑप्शन नंबर तीसरा, यानी एक सौ पैंतालीस नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर दिया इसमें तत्पुरुष समास, इसका यही राइट आंसर हो जाएगा। संस्कृत भाषा को किस नाम से नहीं जाना जाता है? आप जान देववाणी, देवभाषा, गरवा गिरवावाणी भी कहते हैं, और इसको प्रकृति भाषा के नाम से नहीं जानते। इसका राइट आंसर चौथा वाला सही हो गया। फिर क्रुध धातु के योग में विभक्ति होती है, क्रुध धातु के योग में आपने सूत्र पढ़ा होगा ना, चतुर्थी विभक्ति होती है।
चतुर्थी लेके आएगा इसको द्वितीय लेके वो गलत नहीं, इसका सही आंसर आपका चतुर्थी होता है। एक सौ अड़तालीस नंबर क्वेश्चन पे चलेंगे। अष्टाध्यायी के प्रत्येक अध्याय में कितने पाद होते हैं? तो आप लोग जानते हैं कि आठ आठ अध्याय बत्तीस पाद, अलग चार है तो चार चार पाद प्रत्येक अध्याय को नहीं, इसका ऑप्शन नंबर चौथा सही हो गया, यानी ऑप्शन नंबर दूसरा यानी चार पाद होते हैं, यही सही इसका। फिर एक सौ उनचास नंबर को अष्टाध्यायी का प्रथम सूत्र कौन सा है? सभी लोग जानते हैं कि वृद्धिरा दैच इसका प्रथम सूत्र होता है। और 150 नंबर क्वेश्चन पर चलेंगे। माहेश्वर सूत्र में किस व्यंजन का दो बार प्रयोग हुआ है? यह है, ह है, र है, वह है। इसका सही आंसर हो जाएगा ह, हैबरट और हल वाला। मित्रों आज हम लोग 100 क्वेश्चन जूनियर एडेड संस्कृत का क्वेश्चन एनालिसिस किया गया। आप लोगों से गुजारिश है, रिक्वेस्ट है कि बृहत्रयी समागम् चैनल को लाइक, सब्सक्राइब तथा शेयर अवश्य करिएगा। इसके बाद जो भी कमी होगी वीडियो के माध्यम से पूरा किया जाएगा। बस आज के लिए इतने लिए ही मित्रों, नमो नमः।